तो आज कुछ क्रिस्पी सा नाश्ता हो जाए। हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Shama's kitchen and vlog. तो आज मैंने बनाया है कुछ क्रिस्पी सा bread roll. तो आज बिल्कुल भी देरी ना करते हुए ना जल्दी से हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे ले लेना है सबसे पहले एक केतली, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं। मैंने ले लिया है एक चाय का पॉट, उसमें डाल दिया मैंने दो बड़े कप से पानी और ढाई सौ ग्राम मैंने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है और उसे मैं उबाल रही हूँ ताकि वो गल जाए। अब कुछ हरी सब्जी ली है जिसमें से है शिमला मिर्च और मटर। तो शिमला मिर्च के ना छोटे छोटे पीसेस कट कर लेने हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इसे पॉलीथीन में क्यों रख रही हूँ, मैं इसे फ्रिज में नहीं रखने जा रही हूँ, मैं इसे अवन में घुमाऊंगी पाँच से छः मिनट के लिए। ऐसा करने से क्या होगा कि ये दोनों चीज़ें ना अच्छे से गल जाएंगी, एकदम सॉफ्ट वाले। तो यहाँ पे देखिए चिकन भी बहुत अच्छे से गल गए हैं, शिमला मिर्च और मटर भी देखिए कितने अच्छे से अवन के अंदर गल चुके हैं। तो हमारा ये तो हो गया तैयार। तो यहाँ पे चिकन के पीसेस हैं बड़े बड़े, तो उन्हें करना है मुझे छोटे छोटे पीसेस में। तो इसमें जो बीच में हड्डियाँ आएंगी ना, आप उसे हाथ से भी निकाल सकते हैं। आप चाहें तो ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है कि आप इसे हाथ से भी कट कर सकते हैं। तो मैं इसे नाइफ से कट कर रही हूँ यहाँ पे, तो कैसे भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने इसके छोटे छोटे से पीसेस कर लिए हैं क्योंकि मुझे stuffing में इस, इस चिकन को यूज़ करना है इसीलिए। और आप इसकी जगह जो भी मर्ज़ी हो ना, आप वो stuffing ले सकते हैं। चिकन की जगह और भी कोई सब्ज़ी, आलू वगैरह कुछ भी ले सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन मुझे थोड़ा सा चिकन का टेस्ट देना था इसीलिए। ये देखिए छोटे छोटे पीसेस हो चुके हैं। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक नॉन स्टिक तवा, पैन, आप कोई सा भी बर्तन ले लीजिएगा। उसमें डाल दिया है मैंने एक बड़े चम्मच से ऑयल। तो ऑयल हमें ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि जब हम stuffing करेंगे तो ऑयल छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। उसमें डाल दिया मैंने आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा जब चटक जाए तो हमने जितनी भी सब्जियां हैं वो और चिकन, वो सारा चीज़ जो है वो इसके अंदर डालना है। एक से दो मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे इसे भुनेंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब कुछ मसाले जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखा अपने हिसाब से रखिएगा, और आधा चम्मच काली मिर्च जीरे का भुना हुआ पाउडर ले लिया है। अब इसे पूरा मिक्स कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे सात से आठ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे। तो हमारी stuffing जो है वो बिल्कुल भुनकर तैयार हो चुकी है। उसे मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ यहाँ पे एक बाउल में।
फटाफट से हम इसे, ये इतनी जल्दी क्योंकि हमने इसे पहले ही बॉईल कर लिया था, इसलिए फ्राई करने में इसे ज़्यादा टाइम नहीं लिया। ठीक है? तो आप क्या करना है, अब थोड़ी देर के लिए ना इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। देखने में ये कितना प्यारा लग रहा है ना। अब यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच से मैदा ले लिया है, ठीक है? अब मैदे में थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है और इसका एक घोल तैयार करना है। एक साथ ही सारा पानी मत डालिएगा थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको एक घोल पेस्ट बनाना है हमें। ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा सा इसमें पानी डाला है। अच्छा पानी जो है मैंने यहाँ पे गुनगुने पानी का इस्तेमाल किया है, हल्का गर्म पानी का इस्तेमाल करना है, ठीक है? तो अब ये घोल जो है बिल्कुल स्मूथ सा तैयार हो गया है। अब stuffing के अंदर ना मैंने यहाँ पे ले लिया है मेयोनीज़, तो ये ज़रूर डालिएगा। ये सारी चीज़ें डालने से क्या होगा कि हमारा जो ये हम बनाएंगे ना roll, तो वो बहुत टेस्टी बनेगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच से, बड़े वाले चम्मच से मेयोनीज़ डाला। उसके बाद दो बड़े वाले चम्मच से मैंने टमाटो सॉस डाला है, आप कोई सा भी सॉस ले सकते हैं। और थोड़ा सा इसे चीज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चीज़ का क्यूब लिया और उसे कद्दूकस कर दिया, ताकि थोड़ा सा ना ये टेस्ट जो है इसका वो बहुत चटपटा सा आएगा, बहुत मज़ेदार सा आएगा। जब हम खाएंगे ना तब फ्लेवर जो है ना वो बहुत हर चीज़ का अलग अलग आएगा और बहुत बेहतरीन आएगा, ठीक है। तो इसमें मैंने ज़्यादा चीज़ें नहीं डाली है, आप और कुछ डालना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन इतनी ही चीज़ों में ये बहुत बेहतरीन बन जाएगा, बाहर से भी ज़्यादा अच्छा बनेगा bread roll. तो इसे क्या करना है, इसे फटाफट से कर लीजिए मिक्स। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखना है, कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं डलनी चाहिए, यानी कि मेयोनीज़ या फिर सॉस, ठीक है, क्योंकि हमें stuffing करना है, वो बहना नहीं चाहिए। अब यहाँ पे मैंने bread ले लिए है, bread की जो साइड होते हैं उन्हें मैंने कट करके अलग कर दिया है। अगर आपको नहीं करना है ना तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। अब हमें बेलन से ना हर एक bread को बेलना है ताकि इसे चपटा कर देना है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। चपटा करेंगे ना तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा और जब हम स्टफ़ करेंगे ना, इसके अंदर stuffing करेंगे ना तो बहुत अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से मैंने एक एक करके सारे जितने भी bread मैंने लिए थे उन सबको बेलन से बेल के चपटा कर लिया। तो अब है यहाँ पे stuffing की बारी, तो थोड़ा सा stuffing लीजिए और इसके अंदर डालिए। थोड़ा थोड़ा ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो हमें फोल्ड करने में प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से फोल्ड किया। अब ये जो साइड आप लोग देख रहे हैं ना, ये जो खुली हुई साइड है, तो हम इसे ऐसे तो फ्राई नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये खुल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लगा दी ये मैदे का घोल। तो ये मैदे का घोल अपने फिंगर टिप से लीजिए और इसके साइडों में लगा दीजिए और हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर दीजिए। ये बिल्कुल चिपक जाएगा। जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो ये खुलेगा भी नहीं, ये इतना इजी हो जाएगा। तो बहुत ही लाइटली हाथों से इसे प्रेस कीजिएगा ताकि जो हमारा stuffing है वो bread से बाहर नहीं आना चाहिए, bread फटना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर फ्राई करने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी था और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा जो चटपटा bread roll था ना वो घर पे बनकर तैयार हो गया था और बहुत ही जल्दी भी बना था, बहुत कम पैसे में भी बन गया था। मतलब कि बाहर में अगर हम खाते हैं ये सारी चीज़ें तो कितनी महंगी पड़ जाती है और मन भी नहीं भरता है, लेकिन हम जब घर पे बना के खाते हैं तो कम पैसे कम बचत में ना हम पेट भर के खा सकते हैं, है ना, है कि नहीं ऐसा? तो बाहर से अच्छा हम घर पे ही बना के खाएं। तो यहाँ पे मैंने सारे bread roll को पहले तो तैयार कर लिया stuffing करके फटाफट से, और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा, कुछ मिनट ही, मतलब पाँच से सात मिनट में मेरे सारे रोल्स जो हैं वो तैयार हो गए थे। और एक रोल में ना सच्ची में पेट भर जा रहा था सबका, लेकिन ये बहुत मज़ेदार था तो इसीलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा बनाया। तो यहाँ पे मैंने सारे रोल बना लिए हैं। अब क्या करना है, हमने जो ये घोल बनाया है ना मैदे का, हमें उसके अंदर इसे डिप करना है और उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे ऑयल में। तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है मैंने और उसमें हम फ्राई करेंगे इसे। पहले नीचे की साइड जब ब्राउन होने लग जाएगी फिर तब हम इसे पल, पलट देंगे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है और दो से तीन मिनट में ये नीचे से पकना शुरू हो गया, फ्राई होने लग गया। फिर मैंने इसे पलट के दूसरी साइड से भी फ्राई किया। हमें इसे पूरा गोल्डन ब्राउन करना है, इसीलिए हम इसे चारों तरफ से पलट पलट के फ्राई करते रहेंगे। Look at this colour, wow awesome colour आया था। जैसा मैं चाह रही थी वैसा कलर भी आया था, बहुत क्रिस्पी था और अंदर से तो जूसी था ही था। तो यहाँ पे ये देखिए फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इसे वन बाय वन करके निकाल लूँगी और बाकी जितने फ्राई बचे हैं, bread roll बचे हैं, उन्हें भी मैं इसी तरह फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरे सारे रोल्स जो हैं वो तैयार हो चुके हैं। उन्हें थोड़ा सा मैंने डेकोरेट करने का, बस ज़्यादा नहीं, हल्का सा, ताकि बाहर वाला जो फीलिंग है ना वो आना चाहिए कि हम बाहर का रोल खा रहे हैं, तो मज़ा आता है। मैं इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ कितना अच्छा है। इसी के साथ मेरे चैनल को लाइक शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।